चीन में एक डॉगी अपने मालिका का रेलवे स्टेशन के बाहर रोज 12 गंदे तक इंतजार करता है इस डॉगी का नाम जाय अंग्शंग है चीन के लिजब मैट्रोस स्टेशन के पास ये डॉगी रोज अपने मालिक का काम से लौटने का इंतजार करता है 15 साल के इस डॉगी को वहां के आसपास के लोग बहुत अच्छे से जानते हैं ये डॉगी बहुत ही शान्त और सब्बे है सबी जानते हैं कि वो अपने मालिक से बहुत प्यार करता था मालिक जब ओफिस के लिए निकलता है तो जायांग्शंग सुबह साथ या आठ बजे ही उनको रेल्वे स्टेशन तक छोड़ने जाता है मलिका को अलविदा करने के बाद वो गेट के पास ही बैट जाता है मालिक जब शाम को काम खत्म करके वापस स्टेशन आता है तो जायांग्शंग बारा घंटे तक उसका वही पर उसका इंतजार कर रहा होता है जब जायांग्शंग बस स्टेशन पर घंटों अपने मालिक का इंतजार कर रहा होता है तो कई लोग उसके साथ फोटो खिंचाते है जब भी कोई इसे कुछ खाने के लिए देता है तो ये डॉक खाने से इंकार कर देता है